Channel shine the world with RG. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ समाज शास्त्र का जो आपका चैप्टर टू है, सांस्कृतिक परिवर्तन, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर। इससे पहले हम लोगों ने इसके लघु उत्तरीय प्रश्नोत्तर और अति लघु सारे कवर कर लिया, जो आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो देख लीजिएगा। इस वीडियो में हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर देखने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो उनका फ़र्स्ट क्वेश्चन है वो है संस्कृतिकरण पर एक आलोचनात्मक लेख लिखे या फिर संस्कृतिकरण की आलोचनात्मक व्याख्या करनी है हमें यहाँ पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो संस्कृतिकरण की एक ऐसी प्रक्रिया का संकेतन है जिसमें व्यक्ति सांस्कृतिक दृष्टि से प्रतिष्ठित समूह के रीति रिवाज व नामों का अनुकरण कर अपनी परिस्थिति को उच्च बनाते हैं। मतलब संस्कृतिकरण क्या, कौन सी प्रक्रिया होती है? संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें जो व्यक्ति होते हैं, जो समुदाय होते हैं, जो समूह होते हैं, वो अपनी संस्कृति में प्रचलित रीति रिवाज जो और उनके, उन में प्रचलित जो भी पराकाष्ठाएँ होती हैं उनका अनुकरण करके अपनी जो स्थिति है उसको हमेशा उच्च बनाए रखने का प्रयास करते हैं। संदर्भ प्रारूप ज़्यादातर आर्थिक रूप से अच्छा होता है। दोनों ही स्थितियों में यह संकेत मौजूद है कि जब व्यक्ति धनी होने लगते हैं तो उनकी आकांक्षाओं व इच्छाओं की प्रतिष्ठित समूह भी स्वीकारने लगते हैं। संस्कृति की अवधारणा इन कई स्तरों पर निंदा की जा सकती है। जो फ़र्स्ट स्तर है वो है सामाजिक गतिशीलता निम्न जाति पर ऊर्ध्वगामी बदलाव करती है। मतलब कि जो सामाजिक गतिशीलता होती है वो निम्न जो जाति होती है, निम्न समुदाय होता है, उस पर कौन से बदलाव करती है। तो ये है हमारी पहली, इसकी जो निंदा का जो पहला स्रोत है वो ये है। तो सबसे पहले इस अवधारणा की निंदा में यह कहा जा सकता है कि इसमें सामाजिक गतिशीलता निम्न जाति का सामाजिक स्तरीकरण में ऊर्ध्वगामी परिवर्तन है। इस प्रक्रिया में कोई संरचनात्मक बदलाव ना होकर सिर्फ कुछ व्यक्तियों का स्थित परिवर्तन होता है। अन्य शब्दों में इसका अर्थ यह है कि कुछ व्यक्ति असमानता पर आधारित सामाजिक संरचनाओं में अपनी स्थिति में तो सुधार कर लेते हैं, परंतु अपने इससे समाज में व्याप्त असमानता तथा भेदभाव खत्म नहीं हो पाता। मतलब इसमें क्या बताया जा रहा है, इसमें ये बताया जा रहा है कि जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं निम्न, मतलब कि जो निम्न जाति के होते हैं वो अनेक जाति संस्कृति को अपनाकर, जो उच्च जाति के लोग होते हैं उनकी संस्कृति को अपनाकर अपने आप की स्थिति को तो ऊँचा कर लेते हैं कभी कभी, लेकिन वो समाज में व्याप्त इस असमानता और भेदभाव को ख़त्म नहीं कर पाते। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे हमारा, उसके बाद है हमारा जीवन शैली के अनुकरण की चाह। इसमें क्या होता है, दूसरा आलोचनात्मक पहलू यह है कि अवधारणा की विचारधारा में उच्च जाति की जीवन शैली उच्च तथा निम्न जाति के लोगों की जीवन शैली निम्न होती है। तो ऐसा हमेशा पहले माना जाता था कि जो उच्च जाति होते हैं उनको जो जीवन शैली होती है वो हमेशा उच्च रहती है, वो ऊँचे तरीके से रहते हैं, और जो निम्न वाले होते हैं उनकी जीवन शैली निम्न होती है। अतः उच्च जाति के लोगों की जीवन शैली का अनुकरण करने की चाह को वांछनीय व प्राकृतिक मान लिया गया है। तो भी जो निम्न जाति वाले लोग होते हैं वो उच्च जाति वाले लोगों की जीवन शैली को अपनाना चाहते हैं, उनका अनुकरण करते हैं, जो कि संस्कृतिकरण का एक बहुत ही बेकार चीज़ है, क्योंकि सभी को अपने तरीके से रहना चाहिए, किसी को किसी का अनुसरण नहीं करना चाहिए। सेकेंड पॉइंट है हमारा असमानता व अपवर्जन की बात। तीसरी निंदा यह है कि संस्कृति की अवधारणा एक ऐसे प्रारूप को उचित ठहराती है जो दरअसल असमानता व अपवर्जन पर आधारित है।
इससे संकेत मिलता है कि पवित्रता व अपवित्रता का के जागृत पक्षों को उपयुक्त माना जाए तथा इससे या इसलिए ये लगता है कि उच्च जाति द्वारा निम्न जाति के प्रति भेदभाव की तरह एक विशेष अधिकार है। तो मतलब कि इसमें क्या बताया जा रहा है कि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा असमानता और अपवर्जन देखने को मिलता है। वहाँ पे उच्च जाति द्वारा जो है निम्न जाति के प्रति बहुत ही ज़्यादा भेदभाव की भावना देखने को मिलती है। तो इसमें यही बताया जा रहा है। इस तरह के दृष्टिकोण वाले समाज में समानता की कल्पना मुश्किल होती है, क्योंकि जहाँ पे भी ऐसा हम लोग सोचते हैं कि उच्च जाति वाले उच्च ही रहेंगे, निम्न जाति वाले निम्न रहेंगे, तो वहाँ पे समानता हम लोग नहीं कर सकते और ना ही हमारा समाज उस टाइम विकसित हो सकता है। यहाँ पे असमानता और अपवर्जन में यही सारी बातें बताई गई हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है हमारा जातिगत भेदभाव। बल्कि जो जाति के आधार पर भेदभाव होता है वो भी हमारी संस्कृति का बहुत ही तुच्छ उदाहरण है। चौथी निंदा में यह कहा जाता है कि उच्च जाति के अनुष्ठानों, रीति रिवाजों व व्यवहारों को संस्कृतिकरण की वजह से स्वीकृति मिलने से लड़कियों व महिलाओं को असमानता की सीढ़ी से नीचे ढकेल दिया जाता है। इसके कन्या मूल के स्थान पर दहेज प्रथा व अन्य समूहों के साथ जातिगत भेदभाव आदि बढ़ जाते हैं। तो ये भी हमारी संस्कृति में चलता आ रहा है कि महिलाओं को कम दर्जा दिया जाता है पुरुषों की अपेक्षा, और जैसे कि जो उनके कार्य होते हैं, जैसे कि दहेज प्रथा हो गया शादियों में, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जिसकी वजह से महिलाओं की क्षति होती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा दलितों का पिछड़ा मानना। दलितों को जो है पिछड़ा मानना, ये भी हमारी संस्कृति के बहुत ही बेकार चीज़ है। तो दलित संस्कृति व दलित समाज में मूलभूत पक्षों को भी पिछड़ापन मान लिया जाता है। उदाहरण के लिए निम्न जाति के लोगों द्वारा किए गए श्रम को भी निम्न व शर्मदायक माना जाता है। उन कार्यों को सभ्य नहीं माना जाता जिनमें निम्न जाति के लोग करते हैं। उनके उनमें उनसे संबंधित सभी कार्यों जैसे शिल्प तकनीकी योग्यता, विभिन्न औषधियों की जानकारी, पर्यावरण का ज्ञान, कृषि ज्ञान, पशुपालन संबंधी जानकारी आदि को औद्योगिक युग में गैर उपयोगी मान लिया गया था। तो क्या था, जो पहले क्या होता था, जो दलित वर्ग होते थे या जिनको दलित समझा जाता था, वो अगर जो कोई भी कार्य करते थे, चाहे जितना भी परिश्रम कर लेते थे, उनके कार्य को हमेशा नीची दृष्टि से ही देखा जाता था। जैसे उन कार्यों को उदाहरण हो गए शिल्प तकनीकी, विभिन्न औषधियों का जानकारी या फिर पर्यावरण का ज्ञान या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो कि आदि औद्योगिक मतलब कि जो औद्योगिक युग था वहाँ पर इसे गैर उपयोगी माना जाता था। ब्राह्मण विरोधी आंदोलन व क्षेत्रीय स्वचेतना के विकास ने बीसवीं सदी में ऐसे प्रयोग को जन्म दिया जिसके तहत कई भारतीय भाषाओं से संस्कृत के शब्दों व मुहावरों को हटा दिया गया। पिछड़े वर्गों के आंदोलन का एक निर्णायक परिणाम यह हुआ कि जातीय समूह व व्यक्तियों की ऊर्ध्वगामी गतिशीलता में पंथ निरपेक्ष कारकों की भूमिका पर बल दिया जाने लगा। तो इस टाइप से बहुत सारे वहाँ पे उसके बाद जो बीसवीं सदी में कुछ ऐसे बहुत सारे निर्णय आए जिसकी वजह से जो जाति होती थी, जो निम्न जाति होती है, उनकी स्थिति में थोड़ा थोड़ा सुधार होने लगा। प्रभुत्व जाति की दृष्टि से यह कहा जा सकता है कि अब वैश्य, क्षत्रिय व ब्राह्मण वर्ग से संबंधित लोगों को जाति पहचान बताने की कोई इच्छा नहीं थी, अपितु दूसरी तरफ प्रभुत्व जाति की सदस्यता प्रतिष्ठा का सूचक बन गई थी।
विगत सालों में ऐसी ही भावना दलितों में भी आई थी, जो अपने को दलित बना, बताने में प्रतिष्ठा अनुभव करते थे। यद्यपि दलित जातीय समूहों में सबसे अधिक गरीब व सीमांत लोग अपनी जातिगत पहचान के आधार पर अन्य क्षेत्रों में उनके दल कुचले होने की क्षतिपूर्ति भी करते हैं। यानी दूसरों शब्दों में उनको कुछ प्रतिष्ठा व आत्मविश्वास अर्जित किया तथा अथवा या फिर अन्यथा वे भेदभाव व अवर्जन का शिकार हैं। तो ऐसा यहाँ पे कुछ बताया जा रहा है। I hope आप उनको समझ में आ गया होगा। आपको अपने आप से लिख देना है जो भी आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि आप लर्न नहीं कर सकते। आपको इनको थ्योरी का समझना पड़ेगा और आपको दिमाग में बैठाना पड़ेगा कि इनकी स्थिति कैसी थी, या फिर संस्कृतिकरण क्या था, या फिर संस्कृतिकरण के द्वारा क्या हानियाँ हुई, या फिर संस्कृतिकरण अच्छा है बुरा है, ये सारा कुछ आपको खुद से समझना पड़ेगा, तभी आप एग्जाम में लिख सकते हैं। आप ये पूरे के पूरे आंसर नहीं लर्न कर सकते, क्योंकि ये जो आंसर होते हैं ये सारे प्रैक्टिकली होते हैं, इसीलिए आप अपने आप से सोचिए और अपने आप से लिखें। यहाँ पे हम लोग जो भी क्वेश्चन से करते हैं वो आपको एक मतलब कि आपको एक अंदाज़ा मिल जाता है कि इस टाइप के आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, लेकिन टू कॉपी तो नहीं आ सकते एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन हमेशा रिपीट हो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन यहाँ पे हाँ आपको ये पता चल जाता है कि हाँ इस टाइप के आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आप इस टाइप से प्रिपेयर कर सकते हैं, उसका आंसर आप इस टाइप से लिख सकते हैं। ना ही आप पूरा ये आंसर लर्न कर सकते हैं और ना ही आप पूरा अच्छे से इसको वहाँ पे जाके टू कॉपी लिख सकते हैं। इसीलिए आप लोग हमेशा समझने का कोशिश करिएगा। ये जो आपके जो सोशलॉजी एजुकेशन ये सारे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट होते हैं, इसमें आपको थ्योरी के मार्क्स मिलते हैं, इसीलिए इसमें आपको समझ के लिखना पड़ता है, लर्न करके आप नहीं लिख सकते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा।
होगा तो आपके इस चैप्टर से ऐसे क्वेश्चन बनेंगे, संस्कृतिकरण से क्या आशा है या संस्कृति से आप क्या समझते हैं। बाकी के हम लोग क्वेश्चन जो है लघु उत्तरीय अति लघु उत्तरीय में कवर कर चुके हैं। अगर जो आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, आपको उससे बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। जितने भी आपके लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आएंगे वो सारे उन्हीं क्वेश्चन से आएंगे, बस उनको थोड़ा सा आपको बड़ा करना पड़ेगा तो वो अपने आप आप कर सकते हैं। तो अगर जो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.